अस्सलाम वालेकुम my dear students, I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम कंटिन्यू करेंगे अपना प्रीवियस टॉपिक जो कि था अबाउट एंटी डिप्रेसेंट। इसकी एक ड्रग हमने पढ़ ली थी जो कि थी फ्लॉक्सेटिन, और उसके बारे में हमने कहा था कि वो सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर है और बहुत आसान सी ड्रग थी। आज हमने सेकंड ड्रग पढ़नी है और ये पेज नंबर 32 पे है आपकी फार्माकोलॉजी में। Amitriptyline एक ऐसी ड्रग है जो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है एज़ कंपेयर टू फ्लॉक्सेटिन। तो सबसे पहले जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो इस क्लास या इस ड्रग की क्लास पता होनी चाहिए कि ये ड्रग किस क्लास में आती है। तो आपको याद होगा जब हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी थी तो वहाँ पे हमने मेंशन किया था कि ये जो ड्रग है वो Tricyclic antidepressant के अंदर आती है, ठीक है। सो ये ड्रग की क्लासिफिकेशन क्या है? This is tricyclic antidepressant drug. अगर आपने क्लासिफिकेशन वाला लेक्चर लिया हुआ होगा तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि Tricyclic antidepressant हमने वहाँ पे इनको देखा था। अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे आइडिया दे दूँ कि ये थोड़ी सी कम्प्लेक्स ड्रग इसलिए है क्योंकि ये ना सिर्फ सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट करती है बल्कि ये ड्रग साथ साथ आपकी बॉडी में जो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम होता है ये उसको ब्लॉक करती है। So as a result sympathetic system की डबल एक्टिवेशन हो जाती है, यानी एक तो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम ब्लॉक हो रहा है, उसके न्यूरोट्रांसमीटर्स ब्लॉक हो रहे हैं और साथ साथ आपका सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो रहा है, जिसकी वजह से पेशेंट का मूड बहुत अच्छा हो जाता है, वो डिप्रेशन से निकल आता है। सो uh, हम तरतीब से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने जो चीज़ लिखनी होती है वो होती है जनाब इसकी फार्माकोकाइनेटिक्स। फार्माकोकाइनेटिक्स सेम है जैसे कि आपने पिछली ड्रग की पढ़ी थी कि ये ड्रग कैसे आ, ली जाती है, तो ये ड्रग मोस्टली ओरल ली जाती है। This drug is taken orally, ठीक है, इसे आप ओरली लेते हैं। It is well absorbed in body, body में अच्छे से एब्जॉर्ब होती है। मेटाबलाइज कहाँ से होती है? It is metabolized in liver, liver में ये मेटाबलाइज होती है जाके, मेटाबलाइज्ड इन लीवर। और एक्सक्रीट कैसे होती है? ये आपके यूरिन के ज़रिए से एक्सक्रीट होती है। It is excreted through urine, तो आप इसको यूरिन के ज़रिए से एक्सक्रीट कर देते हैं। अब आ जाते हैं इसकी मेन चीज़ के ऊपर जिसको आप कहते हैं फार्माकोडायनामिक्स।
ठीक है जी। फार्माकोडायनामिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आती है हमारे पास? ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। आप पूरा लिखेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की हेडिंग, मैंने इसको शॉर्ट करके लिखा है। अच्छा जी, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये है कि ये जो ड्रग होती है ये हमारी बॉडी में, मैंने आपको पहले बताया था कि ये हमारे पास प्री साइनेप्टिक एरिया होता है, ठीक है, और ये हमारे पास उसके नीचे क्या होता है, पोस्ट साइनेप्टिक एरिया, यानी कि यहाँ पे एक न्यूरॉन ख़त्म होता है, यहाँ पे स्पेस होती है, उस स्पेस को हम क्या कहते हैं, साइनैप्स या साइनेप्टिक क्लेफ्ट, और यहाँ से अगला न्यूरॉन शुरू होता है। एक न्यूरॉन अपने न्यूरोट्रांसमीटर्स यहाँ रिलीज करता है, दूसरा न्यूरॉन उसको पिक करता है, और फिर ये सिस्टम पूरी बॉडी में हमारे पास चलता जाता है। अब होगा क्या कि आपको पता है कि जो हमारे पास प्री साइनेप्टिक एरिया होता है इसमें हमारे पास न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, फॉर एग्जांपल एपिनेफ्रीन है, नॉर एपिनेफ्रीन है, सीरोटोनिन है, डोपामीन है। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर यहाँ से रिलीज़ होके कहाँ आ जाते हैं, यहाँ पर आते हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि ये न्यूरोट्रांसमीटर यहाँ से वापस भी यहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है। ये दवाई क्या करती है, ये दवाई जो है वो सीरोटोनिन, नॉर एपिनेफ्रीन इन दोनों को, इन दोनों को यहाँ पे रहने पे मजबूर करती है और इनको वापस जाने से रोक देती है, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि, अ, this drug regulate serotonin and the norepinephrine reuptake, या ब्लॉक कर देती है सीरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रीन के रीअपटेक को। This drug block, अब इसमें दो न्यूरोट्रांसमीटर की बात है, एक तो सीरोटोनिन और दूसरा कौन सा है, नॉर एपिनेफ्रीन। जबकि इससे पिछली ड्रग जो हमने पढ़ी थी फ्लॉक्सिटिन, उसमें हमने सिर्फ और सिर्फ सीरोटोनिन के बारे में पढ़ा था। इसमें दो न्यूरोट्रांसमीटर्स की बात है कि जब आप ये ड्रग खाते हैं तो ये ड्रग क्या करती है, ये ड्रग आपकी बॉडी में सीरोटोनिन और जो नॉर एपिनेफ्रीन है वो जब यहाँ पे आ जाता है तो उसको वापस जाने से रोक देती है। सो एज अ रिजल्ट यहाँ पे सीरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रीन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। Block serotonin and norepinephrine reuptake, as a result it increase serotonin and norepinephrine concentration in the synaptic area.
ठीक है, इन साइनेप्टिक एरिया या साइनेप्स कुछ भी आप लिख सकते हैं। एक काम तो ये हो गया कि ये क्या कर रही है, इन दो न्यूरोट्रांसमीटर्स को, जिसको आप क्या कह रहे हैं, सीरोटोनिन और नॉरएपिनेफ्रिन, दोनों कौन से न्यूरोट्रांसमीटर हैं, सिंपैथेटिक सिस्टम के न्यूरोट्रांसमीटर हैं। As a result sympathetic stimulation आपकी हो जाती है। एक और काम भी ये क्या करती है, आपको अगर याद हो तो आपने जब पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम पढ़ा था, जो कि वो सिस्टम होता है कि जब वो एक्टिवेट होता है तो हमारी बॉडी जो है वो रेस्टिंग कंडीशन में आ जाती है। और पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम का न्यूरोट्रांसमीटर कौन सा होता है, एसिटाइल कोलिन होता है। सो अगर मैं इसको सिंपली कहूँ तो मैं ऐसे कह सकती हूँ कि अगर आपकी बॉडी में एसिटाइल, एसिटाइल कोलिन रिलीज़ हो रहा है तो उससे क्या होता है कि आपकी बॉडी में पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है, और जब पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होता है तो आप जो हैं वो रेस्टिंग कंडीशन में आ जाते हैं, सुकून की हालत में आ जाते हैं। ठीक है, अब जो डिप्रेशन का पेशेंट आपके पास है वो तो ऑलरेडी, अ, सुकून की हालत में है, वो किसी से मिलना पसंद नहीं कर रहा, वो कोई फिजिकल एक्टिविटी करना पसंद नहीं कर रहा, तो अगर हम उसकी बॉडी में मज़ीद पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट करवा देंगे या मज़ीद एसिटाइल कोलिन के लेवल को बढ़ा देंगे तो वो तो और सुकून में चला जाएगा, वो तो और एंटी सोशल हो जाएगा। ठीक है, वो तो और कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करेगा। हमें उसको मज़ीद डिप्रेस नहीं करना, हमें उसको एक्टिवेट करना है। सो, कोई भी चीज़ जो सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट करती है वो पेशेंट को डिप्रेशन से बाहर निकालेगी। तो हमने इस तरह से क्या किया है, सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट किया। अब एक काम हम और करेंगे, ये हम नहीं करेंगे, ये दवाई करेगी। ये जनाब क्या करती है कि ये जो ड्रग होती है ये ब्लॉक कर देती है। This drug also block, अब ये किसको ब्लॉक कर रही है, एसिटाइल कोलिन को, जो कि किसका न्यूरोट्रांसमीटर है, पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम का। और इसके साथ साथ एक एलर्जी पैदा करने वाला केमिकल होता है जिसको आप कहते हैं histamine. This drug block acetylcholine and the histamine release, इनको निकलने ही नहीं देती अपने एरिया से, क्योंकि अगर यहाँ पे हिस्टामीन होगा या एसिटाइल कोलिन होगा और वो ये यहाँ निकल के आ जाएंगे तो इनका लेवल तो बॉडी में बढ़ जाएगा, और इनका लेवल अगर बॉडी में बढ़ जाएगा तो हम मज़ीद डिप्रेशन में चले जाएंगे। तो ये ड्रग क्या कर रही है, इसको सीरोटोनिन और नॉरएपिनेफ्रिन के लेवल को यहाँ पे बढ़ा रही है और वापस जाने से रोक रही है, जबकि इन दोनों को क्या कर रही है, इन दोनों को रिलीज ही नहीं होने दे रही। उन्हें कह रही है कि आप अपने घर में बंद रहे हैं, बाहर आने की आपको ज़रूरत नहीं है। ठीक है, acetylcholine and histamine release, जिसकी वजह से आपका जो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम है वो ब्लॉक हो जाता है, सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और पेशेंट जो है वो डिप्रेशन की कंडीशन से निकल आता है। ये वो क्वेश्चन है जो अक्सर वाइवा में आपसे पूछा जाता है कि what is tricyclic antidepressant.
तो ये जो है Tricyclic इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये किसी एक केमिकल पे इफेक्ट नहीं कर रही, तीन से चार केमिकल्स पे ये इफेक्ट कर रही है, इसलिए इसका साइकिल तीन या चार केमिकल्स के ऊपर मुश्तमिल होता है। इसको हम कहाँ यूज़ करते हैं? It is use to treat depression. ठीक है जी, इसे आपने डिप्रेशन को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल कर लिया। इसके एडवर्स इफेक्ट याद रखिएगा क्या क्या हैं। अब इसके सॉरी यहाँ पे आना है एडवर्स इफेक्ट। इसके एडवर्स इफेक्ट अगर आप देखें तो इसके एडवर्स इफेक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट एडवर्स इफेक्ट जो है वो है कि ब्लर्ड विजन। इस दवाई को खाने से पेशेंट की नज़र थोड़ी सी कमज़ोर हो सकती है या आपको धुंधलापन जो है वो महसूस होता है। साथ साथ ड्राइनेस हो जाती है माउथ में। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग साइज का इफेक्ट है। अगर आपको याद हो तो जब पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होता है ना, तो उस वक्त आपकी मुंह में सलाइवा ज़्यादा पैदा होता है, ये आपको याद है, या थिक पैदा होता है, या आप कह सकते हैं कि थिन पैदा होता है, सलाइवा ज़्यादा पैदा होता है, मुंह आपका गीला गीला रहता है रात को सोते हुए या जब आप रेस्ट की कंडीशन में होते हैं तो सुबह आपके मुंह में सलाइवा प्रोड्यूस हुआ हुआ होता है। हमने क्या किया है, इस ड्रग के ज़रिए से पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को ब्लॉक किया है, लिहाजा सलाइवा कम प्रोड्यूस होगा, तो एज अ रिजल्ट क्या हो जाएगा, ड्राइनेस ऑफ माउथ हो जाएगी। साथ साथ आपको पता है कि जब पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होता है ना तो यूरिनेशन बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, रात को जब आप सोते हैं तो जब आप सुबह उठते हैं तो आपको यूरिन की यूरिन फ्लो होता है, यूरिन के लिए आपको वॉशरूम जाना पड़ता है। तो हमने क्योंकि ये ड्रग दी है और हमने पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को ब्लॉक किया तो यूरिनेशन क्या हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी। तो मैं कह सकती हूँ कि यूरिनरी रिटेंशन, रिटेंशन का मतलब होता है कमी हो जाना, तो आपके यूरिन की प्रोडक्शन क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ठीक है, तो बॉडी की सिक्रीशंस उस वक्त बढ़ती हैं जब पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होता है। जब हमने इसको ब्लॉक कर दिया तो सलाइवा भी कम प्रोड्यूस होगा, यूरिन भी कम प्रोड्यूस होगा, क्योंकि दोनों बॉडी की सिक्रीशंस हैं। ठीक है, I hope आपको लेक्चर समझ आया होगा। इसमें कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो please like this video. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।